Hello everyone, type number with text as number. अब हम लोग देखते हैं कि किस प्रकार से नंबर और टेक्स्ट को कॉम्बिनेशन लिखें, लेकिन वो हमारे को कैसा रहे, वो हमारे को दिखता तो है टेक्स्ट की तरह, लेकिन वो यूज हो रहा है कैसे, नंबर की तरह। जैसे 100 केजी, 50 केजी, 40 केजी, 60 केजी है, इक्वल टू करें और सम जब करते हैं तो देखिए हमारे इसको इसको सम कर रहे हैं टोटल, तो ई फाइव से E eight, okay, two hundred fifty K G sum हो गया। अब हम प्राइस में चाह रहे हैं क्या कि प्राइस में 110 है, तो ये लिखा है रुपीज 110, तो ये कैसे संभव है? देखिए मैं सेलेक्ट कर लिया इन सारे सेल्स को, ओके, और उसके बाद हम क्या करेंगे, कीबोर्ड से प्रेस करेंगे control plus one. Control plus one press करने के बाद हमारे को देखिए फॉर्मेट सेल्स का विंडो आ गया। अब यहाँ कस्टम पर जाते हैं और टाइप में आते हैं और जनरल को डिलीट कर देते हैं, क्लियर। और यहाँ टाइप करेंगे सबसे पहले हम लोग क्या, रुपीज, हम लोग सबसे पहले देंगे डबल कोट, शिफ्ट बटन दाब करके लिखें डबल कोट, और उसके बाद आर एस रुपीज डॉट लिख दिए, डबल कोट से इसे क्लोज किए, और इसके बाद एक स्पेस देते हैं और हमारा हैशटैग, हैशटैग मतलब हमारा वो जो डिजिट जो हम टाइप करेंगे वो हमारे को शो होना चाहिए। इंटर बटन प्रेस करते हैं, देखिए सभी के आगे रुपीज आ गया है ना। अब इसे देखिए सम करेंगे तो ये सम भी हो जाएगा, सम करते हैं, क्लियर है, और ये ले लिया, ओके, देखिए सम हो गया ना। ठीक इसी तरह से अमाउंट में भी हम लाना चाहते हैं तो सिंपल है, सेलेक्ट कर लेते हैं, पूरा हम यहाँ तक ले लिए और सेलेक्ट कर लिए, और सेलेक्ट करने के बाद कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस वन प्रेस किए, कस्टम में जाते हैं और जनरल को डिलीट करते हैं, क्लियर। और उसके बाद क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग देंगे डबल कोट, है ना, उसके बाद लिखेंगे रुपीज, उसके बाद डबल कोट से इसे क्लोज करेंगे, उसका देखा स्पेस दे करके हैशटैग फोर डिजिट, ओके, देखिए रुपीज आ गया है ना। तो रुपीज इसे ऐड करते हैं हम लोग इक्वल टू सम, ओके, देखिए रुपीज आ गया है ना। तो इस तरह से हम लोग लास्ट में भी लिख सकते हैं। अब जैसे यहाँ क्वांटिटी हमको लिखना है, है ना, तो क्वांटिटी जब लिखना है तो ये सारा क्वांटिटी में हमारे को लास्ट में केजी रहना चाहिए, ओके। तो क्या करेंगे, कंट्रोल प्लस वन, क्लियर है, और कस्टम में जाएंगे और हम लोग यहाँ टाइप करेंगे क्या, हैशटैग लिखते हैं, ठीक है। सबसे पहले क्या लिखेंगे, हैशटैग, यानी पहले हमारा डिजिट शो हो, क्लियर है, तो इसलिए पहले दिए हैशटैग, उसके बाद एक स्पेस देते हैं, डबल कोट, हम लोग जो टेक्स्ट लिखते हैं उसे डबल कोट में लिखते हैं, केजीज किलोग्राम्स लिख देते हैं, ठीक है, केजीज, और डबल कोट से क्लोज, इंटर बटन प्रेस किए। अब देखिए टाइप करते हैं 225 केजी, होलसेलर का दुकान है, 300, 400, 500, so simple, equal to sum, और इसे जोड़ देते हैं, क्लियर, ओके। देखिए ऐड हो गया 1425 केजी। तो इस प्रकार से आपने देखा कि हम लोग नंबर को टेक्स्ट के साथ कैसे लिखते हैं और वह हमारे को ट्रीट हो नंबर की तरह। Thank you.